इम्रान हाश्मी का टाइगर 3 का लुक हुआ वाइरल सीरियल के सर ने घटा लिया है कई किलो वेट बॉलिवोड फिल्म स्टार सलमान खान के अपकमिंग फिल्म टाइगर 3 की शूटिंग दुबारा जल्दी ही शुरू होने वाली है इससे पहले फिल्म में सलमान खान के विलन के रूप में नजराने वाले स्टार इम्रान हाश्मी ने कड़ी तैयारी भी शुरू कर दिया है इम्रान हाश्मी ने टाइगर 3 की शूटिंग शुरू करने से पहले जिम में घंटों पसीना बहाना शुरू कर दिया है फिल्म स्टार ने इस बात की जानकारी सोशल मीडिया पर फोटो शेयर करके दी है जिसके लिए वो अपनी अल्ट्रा फिट बॉडी को फ्लांट करते हुए दिख रहे हैं इमरान हाश्मी के समेक ओवर ने हर किसी को हैरान कर दिया है इमरान हाश्मी की ये तस्वीर सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रही है चंद गंटों पहले सोशल मीडिया पर शेयर की गए इस तस्वीर को अब तक 3 लाग से भी जादा लोग लाइक कर चुके हैं फिल्म स्टार सलमान खान की अपकमिंग फिल्म टाइगर 3 की शूटिंग मुंबई में 23 जुलाई से शुरू होने वाली है रिपोर्ट्स की मानी तो फिल्म के विदेश में होने वाली शूटिंग को मेकर्स नी फिलहाल टाल दिया है डिरेक्टर मुनीर शर्मा, टाइगर 3 की कुछ हिस्सों की शूटिंग मुंबई में ही एक सेट बनवा करने वाले हैं ये सेट मिडल इस्ट का लुक देगा फिल्म के लिए सेट को निर्माताओं ने पहले ही बनवा लिया था जहां फिल्म के कुछ हिस्सों की शूटिंग पहले भी हुई है तुफान ताउती की वज़े से ये सेट बरबाद हो गया था अब मेकर्स इसे रिनोवेट करवा कर सलमान कान, काट्रीना कैफ और इमरान हाश्मी के कुछ जरूरी आक्शन सीन्स को शूट करेंगे इमरान हाश्मी की फिल्म मुंबई सागा कुछ वक्त पहले ही रिलीस हुई थी इस फिल्म में आक्टर जॉन अब्राहम के साथ नजर आए थे उसकी बाद उनकी अमिदाब बच्चन के साथ फिल्म चेहरे भी रिलीस के लिए तयार खड़ी है इस फिल्म का पोस्ट प्रोडक्शन वर्क भी शुरू हो चुका है इसके अलावा वो आलियाबट के साथ फिल्म गंगुबाई का अठ्यावारी में भी नजर आने वाले हैं